नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के सरकारी स्कूलों में बच्चों को पढ़ाएंगे स्वयंसेवक। कोरोना के कारण स्कूलों के बंद रहने की स्थिति में बड़ी संख्या में सरकारी स्कूलों के बच्चे शिक्षा से वंचित हैं। उन्हें ऑनलाइन शिक्षा का भी लाभ नहीं मिल पा रहा है। इसे देखते हुए राज्य सरकार ने सरकारी स्कूलों के बच्चों को शिक्षा से जोड़ने, उनके बीच शैक्षणिक सामग्री पहुंचाने तथा उनका नामांकन सुनिश्चित कराने की जिम्मेदारी स्वयंसेवकों को देने का निर्णय लिया है। बता दें, झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के निदेशक शैलेश कुमार चौरसिया ने इसे लेकर सभी उपायुक्त को आदेश जारी किया है। इसके तहत स्वयंसेवक पोषक क्षेत्र के 6 से 18 वर्ष आयु वर्ग के ड्रॉप आउट बच्चों तथा विशेष आवश्यकता वाले बच्चों का स्कूल में नामांकन कराएंगे। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 22 अगस्त को आकाश में बादल छाए रहेंगे। इस दौरान एक दो बार हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। इस दौरान राज्य में कहीं-कहीं मेघ गर्जन के साथ वज्रपात की आशंका जताई गई है। बता दें, मौसम विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटे के दौरान झारखंड में मानसून की स्थिति कमजोर रही है। कई स्थानों पर हल्की बारिश हुई। इस दौरान सर्वाधिक बारिश पूर्वी सिंहभूम जिले के घाटशिला में हुई है। पारा शिक्षक को लेकर चार सदस्यीय कमेटी का गठन, एक सप्ताह में सौंपेगी रिपोर्ट। झारखंड में पारा शिक्षकों के स्थायीकरण तथा वेतनमान को लेकर बिहार की तर्ज पर नियमावली तैयार करने के लिए कमेटी गठन कर दी गई है। बता दें, शिक्षा सचिव राजेश शर्मा के निर्देश पर राज्य परियोजना निदेशक शैलेश कुमार चौरसिया की अध्यक्षता में कमेटी गठित की गई है, जो एक सप्ताह में नियमावली का ड्राफ्ट तैयार करेगी। बता दें, प्राथमिक शिक्षा निदेशालय के उप निदेशक प्रदीप कुमार चौबे, झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के प्रशासी पदाधिकारी जयंत कुमार मिश्रा, प्राथमिक शिक्षा निदेशालय के अवर सचिव अरविंद कुमार सिंह तथा राज्य कार्यक्रम पदाधिकारी ममता एलिजाबेथ लकड़ा इस समिति के सदस्य बनाए गए हैं। झारखंड में 2023 तक प्रीपेड बिजली मीटर अनिवार्य। केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ने कृषि कार्यों को छोड़कर हर प्रकार के बिजली ग्राहक के लिए प्रीपेड मीटर अनिवार्य कर दिया है। इसके तहत शहरी क्षेत्र के बिजली उपभोक्ताओं को दिसंबर 2023 तक स्मार्ट प्रीपेड मीटर अनिवार्य रूप से लगवाना होगा। बता दें, राज्यों को विशेष परिस्थिति में अधिकतम दिसंबर 2024 तक और बच गए ग्रामीण या अन्य क्षेत्रों के उपभोक्ताओं को मार्च 2025 तक स्मार्ट मीटर लगा लेना होगा। केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ने 17 अगस्त को इस बाबत गजट अधिसूचना जारी कर दी है। झारखंड के हाई स्कूल प्रधानाध्यापकों का वेतन होगा कम। झारखंड के हाई स्कूलों में कार्यरत प्रधानाध्यापकों से दिए गए वेतन की वसूली की जाएगी। साथ ही उनकी सैलरी बीस हजार रुपये तक कम हो जाएगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। बताया गया है कि उन्हें वर्षों से अधिक वेतनमान दिया जाता रहा है। महालेखाकार तथा योजना सह वित्त विभाग द्वारा इस ओर ध्यान आकृष्ट किए जाने तथा इसकी समीक्षा के बाद इसमें संशोधन करने का निर्णय लिया गया है।
मोराबादी में बीजेपी ने बनाई मानव श्रृंखला। बीजेपी ने सरकार के खिलाफ राज्य में दो सौ सड़सठ जगहों पर मानव श्रृंखला बनाकर प्रदर्शन किया। रांची में महानगर बीजेपी की ओर से मोराबादी मैदान में महात्मा गांधी के प्रतिमा के पास मानव श्रृंखला बनाया गया, जहां प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश, राज्यसभा सांसद और बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता सैयद जफर इमाम, विधायक CP Sinha, mayor Asha Lakra, deputy mayor Sanjeev Vijayvargiya समेत कई नेताओं ने ह्यूमन चेन बनाया। इस मौके पर दीपक प्रकाश ने कहा कि सरकार के कुंभकर्णी निद्रा तोड़ने के लिए प्रदेश के सभी प्रखंडों में मानव श्रृंखला बनाई जा रही है। बाबूलाल मरांडी ने हेमंत सरकार को घेरा। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी रांची के नामकुम में राज्य की Hemant Soren सरकार की जन विरोधी नीतियों के खिलाफ आयोजित मानव श्रृंखला में बतौर मुख्य अतिथि उपस्थित हुए। उन्होंने कहा कि झारखंड सरकार भ्रष्टाचार में डूब चुकी है। Hemant Soren सरकार ने ट्रांसफर पोस्टिंग को उद्योग बना लिया है। बता दें, झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने हेमंत सरकार को घेरते हुए कहा कि राज्य में आए दिन आदिवासियों एवं महिलाओं का शोषण हो रहा है। राज्य की कानून व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी है। शिक्षा विभाग की लापरवाही से झारखंड में दो लाख विद्यार्थी छात्रवृत्ति और साइकिल से वंचित। झारखंड शिक्षा विभाग की लापरवाही के कारण छात्र छात्राओं को सरकार की ओर से मिलने वाली सुविधाओं से वंचित रहना पड़ रहा है। बता दें, सरकारी योजनाओं का लाभ विद्यार्थियों को समय पर नहीं मिल रहा है। रांची जिला अंतर्गत दो लाख विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्हें कल्याण विभाग द्वारा छात्रवृत्ति दिया जाना है। यह सभी प्री मैट्रिक वर्तमान सत्र के विद्यार्थी हैं। उन्हें कक्षा एक से कक्षा दसवीं तक छात्रवृत्ति देना है। बता दें, कक्षा एक से कक्षा चौथी तक पाँच सौ और पाँच से छः कक्षा के विद्यार्थी को एक हज़ार रुपये तथा सात से दसवीं तक के पंद्रह सौ रुपये की छात्रवृत्ति विद्यार्थियों को दी जाती है। रांची के अपर बाजार में नई यातायात व्यवस्था शुरू। सुगम यातायात और आपातकाल में फायर ब्रिगेड की गाड़ी और एंबुलेंस के जल्द पहुंचने के लिए शनिवार से रांची के अपर बाजार में नई यातायात व्यवस्था शुरू की गई है। गौरतलब है कि झारखंड उच्च न्यायालय ने इस विषय पर चिंता जताते हुए प्रशासन को वैकल्पिक उपाय के बारे में कहा था। इसी के संदर्भ में शनिवार को अपर बाजार के रंगरेज गली और सोनार पट्टी को बैरिकेड कर घेर दिया गया है। अब यहाँ सुबह दस से रात आठ बजे तक सिर्फ पैदल ही चला जा सकता है। झारखंड में 18 नए केस मिले हैं, जिसमें रांची से ही सिर्फ 12 मरीज मिले हैं। इसके अलावा पूर्वी सिंहभूम से एक, धनबाद से एक, रामगढ़ से एक, खूंटी से तीन मरीज मिले हैं। झारखंड में 20 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 213 है। भारत में इकतीस हज़ार पंद्रह नए केस मिले हैं। वहीं भारत में अड़तीस हज़ार पाँच सौ पैंसठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख सैंतालीस हज़ार चार सौ अट्ठारह है।
झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची 103, पूर्वी सिंहभूम 12, हजारीबाग 2, बोकारो 0, धनबाद 15, रामगढ़ 6, पश्चिमी सिंहभूम 2, कोडरमा 2, पलामू 5, देवघर 4, गुमला 1, गिरिडीह 2, लातेहार 1, खूंटी 14, सरायकेला खरसावां 5, सिमडेगा 0, गढ़वा 0, लोहरदगा 13, चतरा 0, गोड्डा 3, जामताड़ा 15, साहेबगंज 6, दुमका 1, पाकुड़ में एक मरीज एक्टिव हैं। झारखंड की फुटबॉल खिलाड़ी अनीता व नीतू सम्मानित। झारखंड प्रदेश प्रोफेशनल कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष आदित्य विक्रम जायसवाल ने अंडर 17 फीफा वर्ल्ड कप 2022 के लिए चयनित राज्य की बेटियाँ फुटबॉल खिलाड़ी अनीता कुमारी व नीतू लिंडा को फुटबॉल किट देकर सम्मानित किया तथा सबों की हौसला अफजाई की। इस दौरान जायसवाल ने खिलाड़ियों के साथ फुटबॉल भी खेला। इस मौके पर फुटबॉल कोच आनंद प्रसाद गोप भी उपस्थित थे। रांची के रॉक गार्डन का होगा सुंदरीकरण। रांची के कांके रोड स्थित रॉक गार्डन का सुंदरीकरण होने जा रहा है। बता दें इसके सुंदरीकरण पर आरआरडीए एक करोड़ इक्यासी लाख रुपए खर्च करेगा। इस रकम से रॉक गार्डन का भव्य गेट बनाया जाएगा। साथ ही यहाँ एक बड़े आकार की पार्किंग भी बनेगी ताकि यहाँ आने वाले लोगों को अपने वाहन खड़ा करने में दिक्कत न हो। अमोनिया गैस कंपनी हटाने की मांग। बिरसा असहाय आदिवासी बाल विकास स्कूल कमरे में शनिवार को ग्रामीणों की बैठक हुई। बैठक में कमरे स्थित अमोनिया गैस कंपनी हटाने की मांग की गई। ग्रामीणों ने कहा कि अमोनिया कंपनी जानलेवा है। घटना के दिन यदि पानी नहीं आ रहा होता तो स्थिति और भयावह होती। बता दें, बैठक में 25 अगस्त को बड़े पैमाने पर बैठक कर आगे की रणनीति बनाने का निर्णय लिया। रांची जिले में 28 लाख को खिलाई जाएगी फाइलेरिया की दवा। रांची में 23 से 27 अगस्त तक फाइलेरिया की रोकथाम के लिए मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। इस अभियान के तहत रांची जिले के सत्ताईस लाख तिरानवे हज़ार दो सौ बावन लोगों को डीईसी और एल्बेंडाजोल की गोली खिलाई जाएगी। बता दें, civil surgeon Ranchi doctor Vinod Kumar ने जानकारी दी है कि अभियान को सफल बनाने के लिए जिले में कुल बत्तीस सौ इकतीस बूथ बनाए गए हैं। लोहरदगा उपायुक्त दिलीप कुमार टोप्पो के अध्यक्षता में जिला सड़क सुरक्षा समिति की बैठक हुई। बैठक में उपायुक्त द्वारा पुलिस विभाग को निर्देश दिया गया कि सड़क में बिना हेलमेट, ओवर स्पीडिंग करने वाले, शराब पीकर बिना मास्क के बाइक चलाने वालों के विरुद्ध जाँच अभियान नियमित रूप से किया जाए ताकि सड़क दुर्घटनाओं में कमी आ सके। साथ ही सड़क रास्ते के सभी चेक पॉइंट और रेलवे स्टेशन पर यह जाँच जारी रहे।
टाना भक्तों को कौशल विकास का प्रशिक्षण दिया जाएगा। उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में शनिवार को जिला स्तरीय टाना भगत विकास प्राधिकार की बैठक आयोजित की गई। बैठक में उप विकास आयुक्त, अनुमंडल पदाधिकारी, अपर समाहर्ता, परियोजना निदेशक, आईटीटीडीए, भूमि सुधार उप समाहर्ता व अन्य अधिकारी उपस्थित थे। बैठक के दौरान खूंटी जिले में रहने वाले टाना भक्तों के सर्वांगीण विकास को लेकर चर्चा की गई। इसके साथ ही क्रियान्वित योजनाओं की प्रगति की समीक्षा की गई और अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए गए हैं। बिहार में 50000 शिक्षक भर्ती। बिहार के प्राथमिक से लेकर उच्चतर माध्यमिक स्कूलों में पैंतालीस हज़ार पाँच सौ शिक्षक और तिरपन सौ प्रधानाध्यापकों की भर्ती होने वाली है। खास बात यह है कि यह भर्ती नियोजित शिक्षकों के जरिए होगी। यह भर्ती बिहार लोक सेवा आयोग करेगा। बता दें, उन्नीस सौ चौरानवे के बाद पहली बार बिहार के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति लोक सेवा आयोग के माध्यम से होगी। पलामू में स्पेशल चाइल्ड वार्ड तैयार। कोविड नाइन्टीन के संभावित तीसरी लहर को देखते हुए पलामू में मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज अस्पताल में बच्चों के लिए चाइल्ड फ्रेंडली वार्ड बनाया जा रहा है, जो बेहद ही खास है। बता दें, इस चाइल्ड फ्रेंडली वार्ड में शुरुआती तौर पर 30 ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड के साथ वेंटिलेटर, आईसीयू, आवश्यक उपकरण एवं दवाइयों की व्यवस्था पूरी की गई है। धनबाद, कोडरमा और डाल्टनगंज रेलवे स्टेशन पर जल्द चालू होगी एटीवीएम। धनबाद रेलवे स्टेशन पर अभी गिनी चुनी ट्रेनों के लिए ही जनरल टिकट जारी हो रहे हैं। बता दें, जैसे जैसे पैसेंजर ट्रेनों की संख्या बढ़ेगी, यात्रियों की संख्या में भी इजाफा होगा। यात्रियों की संख्या बढ़ने से टिकट खिड़कियों पर कतारें लंबी होती जाएगी। ऐसा न हो, इसके लिए रेलवे ने अभी से ही तैयारी शुरू कर दी है। बता दें, धनबाद रेलवे स्टेशन पर एटीवीएम यानी ऑटोमेटिक टिकट वेंडिंग मशीन लगाई जाएगी। शुक्रवार को पूर्व मध्य रेल मुख्यालय से एटीवीएम मशीन धनबाद पहुंच गई है। कल्याण सिंह के निधन पर झारखंड में शोक की लहर। पूर्व राज्यपाल एवं उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के निधन से झारखंड में भी शोक की लहर है। राज्यपाल रमेश बैस ने कल्याण सिंह के निधन पर दुख एवं शोक प्रकट किया है। उन्होंने कहा कि कल्याण सिंह एक कुशल प्रशासक, राजनीतिज्ञ एवं संवेदनशील व्यक्ति थे। उन्होंने जनहित व विकास कार्यों से जनमानस में अपनी अमिट पहचान स्थापित की। देवघर एम्स झारखंड समेत पड़ोसी राज्यों के लोगों के लिए खुशखबरी है। बता दें, देवघर स्थित निर्माणाधीन एम्स में ओपीडी सेवा 24 अगस्त से शुरू हो जाएगी। ओपीडी सेवा के लिए उद्घाटन की तिथि स्वास्थ्य मंत्रालय भारत सरकार ने तय कर दी है। 24 अगस्त को सुबह 10 बजे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडावीय वर्चुअली ओपीडी सेवा का उद्घाटन करेंगे। बता दें, मरीजों को अमृत फार्मेसी के माध्यम से रियायत दर पर दवाई भी ओपीडी परिसर में मिलेगी। धन्यवाद।